सनातन धर्म के ऊपर उदयनिधि स्टालिन के द्वारा दिया गया बयान और उस पर राजनीतिक बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। तरह तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं, इंडिया गठबंधन पे भी सवाल उठाए जा रहे हैं और असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा ने तो क्रिश्चियनिटी और इस्लाम की ओर भी इशारा कर दिया। आप क्रिश्चियनिटी इस्लाम पे क्यों जा रहे हैं? अगर अगर स्टालिन ने कहा है तो स्टालिन पे आप एग्रेसिवली जो आपको आर्गुमेंट करना है, हल्ला करना है करिए, लेकिन इशारा आप कहाँ दे रहे हैं और क्या कहना चाहते हैं? बहरहाल दो सौ बासठ पूर्व जज, नौकरशाह, सेना के अधिकारी ने यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा दिया है। सोचना यह है कि जब धर्म संसद होता है, गांधी को गाली दी जाती है, खुलेआम हिंदू राष्ट्र की वकालत की जाती है, सर पर पेशाब कर दिया जाता है और दलितों की हत्याएं, बलात्कार होती हैं, उस समय ये फॉर्मर ब्यूरोक्रेट, जज और सेना के अधिकारी कहाँ होते हैं? क्या उनकी जमीर मर जाती है? क्या उस समय कुछ उन्हें दिखता नहीं है? दोस्तों, ratan lal बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं ambedkarnama. इस एपिसोड में क्या है मामला पूरा समझाने जा रहा हूं और किन नेताओं ने क्या-क्या बयान दिया है यह भी आपको सुनाऊंगा। पूरा वीडियो देखते रहिए और शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। चलिए अब बताता हूं क्या है मामला। सनातन धर्म मामले में सुप्रीम कोर्ट से दखल की मांग। उदयनिधि के बयान पर 14 जज, 130 ब्यूरोक्रेट्स और 118 रिटायर्ड सैन्य अफसरों ने एक चिट्ठी लिखी है और तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन के खिलाफ दो सौ बासठ शख्सियतों ने सुप्रीम कोर्ट को ये चिट्ठी लिखा है। इन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट को खुद से दखल देने की मांग की है। टोटल दो सौ बासठ लोग हैं इसमें। इन्होंने तमिलनाडु सरकार के खिलाफ स्टालिन पर कोई एक्शन ना लेने के लिए कार्रवाई करने की मांग की है। इन लोगों में तेलंगाना हाई कोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस के श्रीधर राव, पूर्व डिफेंस सेक्रेटरी और राज्यसभा के पूर्व महासचिव आईएएस ऑफिसर योगेंद्र नारायण, भारत सरकार के पूर्व सेक्रेटरी आईएएस समीरेंद्र चटर्जी और आईएएस धर्मेंद्र कुमार, पूर्व रॉ चीफ आईपीएस संजीव त्रिपाठी भी शामिल हैं सिग्नेटरी में। आपको याद होगा कि 2 सितंबर को न सनातन धर्म की तुलना डेंगू और मलेरिया और कोरोना से की थी उदयनिधि ने। उन्होंने कहा था कि मच्छर, डेंगू फीवर, मलेरिया और कोरोना ये कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका केवल विरोध नहीं किया जा सकता बल्कि उन्हें खत्म करना जरूरी होता है। सनातन धर्म भी ऐसा ही है।
हाई कोर्ट के जज रह चुके एस एन ढिंगरा और गोपाल कृष्ण ने ये पहल की शुरुआत की है, सिग्नेचर कैंपेन की शुरुआत की है। लेकिन उधर स्टालिन अपने स्टेटमेंट पर अड़े हुए हैं। जस्टिस ढिंगरा और शिपिंग सेक्रेटरी गोपाल कृष्ण ने हेट स्पीच रोकने, शांति व्यवस्था संभालने के लिए विचार करने की मांग की है। लेटर में लिखा गया है कि उदयनिधि स्टालिन ने भारत के एक बड़े हिस्से के खिलाफ नफरत फैलाने वाला भाषण दिया है। अब कहाँ नफरत फैला कि नहीं फैला, इस पर विमर्श हुआ, कोई डिग्री पैरामीटर तो है नहीं। संविधान में भारत एक धर्म निरपेक्ष देश है देश है, इसलिए यह बयान सीधे तौर पर संविधान के खिलाफ है। इसके अलावा तमिलनाडु सरकार ने स्टालिन के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, बल्कि उन्हें बचाने की कोशिश की। यह कानून का उल्लंघन है, इसमें लिखा गया। आपको याद होगा कि 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकारों को नफरत फैलाने वाले भाषण या बयान पर तुरंत एक्शन लेने का ऑर्डर दिया था। लेटर में सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का हवाला दिया गया और लिखा गया कि तमिलनाडु सरकार ने एक्शन लेने में देरी की, यह सुप्रीम कोर्ट का अपमान है। उदयनिधि का उधर बाबा लोग इनके ऊपर सुपारी दे रहे हैं। दस करोड़ रुपए का इनाम जो है अयोध्या के संत परमहंस आचार्य ने चार सितंबर को, चार तारीख को नाराजगी जताते हुए कहा था कि उदयनिधि का सिर कलम करके लाएगा उसे दस करोड़ रुपए का इनाम मिलेगा। इस दौरान उन्होंने उदयनिधि के पोस्टर पर तलवार भी चलाई। तो ये जो भाषा है साधु की, ये संवैधानिक भाषा है, गैर संवैधानिक नहीं है उन दो सौ बासठ लोगों के हिसाब से। उदयनिधि अपने बयान पर कायम है और बोले कि बा-, यह बात मैं लगातार कहता रहूंगा, अपने बयान पर अडिग। उन्होंने तीन सितंबर की शाम को फिर से सनातन धर्म को खत्म करने की बात दोहराई। उदयनिधि ने चेन्नई में पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि मैं फिर से कह रहा हूं कि मैंने केवल सनातन धर्म की आलोचना की है और सनातन धर्म को समाप्त कर दिया जाना चाहिए, ये कहा है। ये बात मैं लगातार कहूंगा। कुछ लोग बचकाना व्यवहार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैंने न-, नरसंहार के लिए आमंत्रित किया है। आगे उन्होंने कहा है कि कुछ लोग द्रविड़म को भी समाप्त करने की बात करते हैं। क्या इसका मतलब यह है कि डीएमके के वासियों को भी मार दिया जाना चाहिए? दो सितंबर को बीजेपी आईटी सेल प्रमुख अमित मालवीय ने उदयनिधि के बयान को नरसंहार के लिए उकसाने वाला बताया था, जिसके बाद उदयनिधि ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी भी कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते हैं, तो क्या इसका मतलब यह है कि कांग्रेसियों को मार दिया जाना चाहिए?
ये है मामला। मामला तुल पकड़ता जा रहा है। उधर उदयनिधि के खिलाफ आप देखेंगे तो केस भी दर्ज हो चुका है। बिहार के मुजफ्फरपुर में एक याचिका दायर की गई है। ये याचिका सुधीर कुमार ओझा ने चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के कोर्ट में दायर की है। इस पर 14 सितंबर को सुनवाई होगी। इससे पहले उदयनिधि के खिलाफ एक वकील ने दिल्ली में, दिल्ली पुलिस में एफआईआर दर्ज कराई है। चलिए, व्याख्या तो मैं करूंगा है, लेकिन नेताओं ने क्या स्टेटमेंट दिया है, हेमंत विश्वा का स्टेटमेंट मैंने पहले आपको बताया, लेकिन नेताओं ने क्या कहा जरा ये भी सुन लीजिए। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने 4 तारीख को कहा कि मैं तमिलनाडु की जनता और मुख्यमंत्री स्टालिन का सम्मान करती हूँ। भारत की मूल भावना अनेकता में एकता है। हमें ऐसे किसी भी मामले में शामिल नहीं होना चाहिए जिससे कि एक समुदाय के लोगों को ठेस पहुंचे। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने उदयनिधि स्टालिन को उदयनिधि हिटलर करार दे दिया है। बोम्मई ने कहा कि यह उन पार्टियों के समूह की मानसिकता है जो किसी भी कीमत पर सत्ता में आना चाहते हैं। यह अलोकतांत्रिक और मानवता विरोधी है। राम जन्मभूमि के प्रमुख पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा कि सनातन धर्म को किसी भी कीमत पर खत्म नहीं किया जा सकता है। यह धर्म सदियों से चला आ रहा है और सदियों तक चलता रहेगा। उदयनिधि को सनातन का असल मतलब पता ही नहीं। वे जो भी कह रहे हैं वह बिल्कुल गलत है। उधर चिलकूर बालाजी मंदिर के मुख्य पुजारी रंगराजन ने कहा कि उदयनिधि स्टालिन एक कैबिनेट मिनिस्टर हैं, वह एक संवैधानिक पद है, उन्हें इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने, कैबिनेट एजुकेशन मिनिस्टर हैं, ने कहा है कि तमिलनाडु के कुछ लोगों की हकीकत अब सामने आ रही है। कुछ दिन पहले ही हमने काशी तमिल समागम का आयोजन किया था और तमिलनाडु के हर गांव में भगवान जगन्नाथ की पूजा की जाती है। सनातन धर्म अमर है, ऐसे राज-, राजनीतिक बयानों से कुछ नहीं होने वाला। इधर शाहनवाज हुसैन, भाजपा के एक अन्य नेता, उनका कहना है कि स्टालिन इंडिया की मजबूत करी, इंडिया गठबंधन, और उनका बेटा ऐसे बयान दे रहा है। गठबंधन में शामिल कांग्रेस और बाकी दलों को इस, इस बयान पर अपना स्टैंड क्लियर करना चाहिए। ये बयान दुर्भाग्यपूर्ण है और इसकी निंदा की जानी चाहिए। उधर कांग्रेस पार्टी ने उदयनिधि के बयान से किनारा कर लिया है। महाराष्ट्र के नेता नाना पटोले ने कहा कि हमारा रुख स्पष्ट है, कांग्रेस न तो किसी की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने पर टिप्पणी करती है और न ही उसमें विश्वास रखती है। उन्होंने कहा कि हम किसी और के बयान की जिम्मेदारी नहीं ले सकते। तो ये मामला तुल पकड़ता जा रहा है। बाबा लोग सुपारी दे रहे हैं और बाकी फॉर्मर जजेस ब्यूरोक्रेट्स हैं, उन कोई सेलेक्टिव मामला उठाते हैं। साधु धर्म संसद में खुलेआम गांधी को गाली देते हैं, उधर एक साध्वी जो है पिस्तौल चलाती है गांधी पे, गांधी के पुतले पर। और संविधान बदलने की सीधे और सीधे बात हो रही है। प्रधानमंत्री के आर्थिक परिषद के मुखिया ने सीधा लेख लिखकर संविधान बदलने की बात की। इससे किसी की भावना आहत नहीं होती। दलितों के सर पे पेशाब कर दिए जाते हैं, उधर आए दिन बलात्कार और हत्या की सूचना आती है, लेकिन इससे किसी की भावना आहत नहीं होती है। सिर्फ कुछ चंद लोग हैं जिनकी भावना आहत होती है। डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत तीखी आलोचना की है, वो पूरी किताब में से कुछ अंश मैं आपको अगले एपिसोड में बताऊंगा। बुद्ध से लेकर अंबेडकर, पेरियार, फूले, संत रविदास, कबीर, सब लोगों ने तीखी आलोचना की है हिंदू धर्म की, और सब लिखित है। भारत सरकार ने किताब छापा है इस पर, और गंभीर से गंभीर क्रिटिक की गई है सनातन की और हिंदू धर्म की। बाबा साहब ने कहा कि पहले वैदिक धर्म था, उसके बाद ब्राह्मण धर्म हुआ, और हिंदू धर्म तो इधर आके शुरू हुआ है। तो इस तरह का सुप्रीम कोर्ट में भी मामला गया था, हिंदू धर्म नाम का कोई चीज ही नहीं इस तरह से इन 19वीं सदी में बना, 19वीं सदी के बाद आया है। दोस्तों, अगला एपिसोड देखिएगा कि डॉक्टर अंबेडकर ने हिंदू धर्म के बारे में क्या कहा है, और पेज नंबर के साथ, वॉल्यूम नंबर के साथ आपको बताऊंगा। और जल्दी ही जल्दी ही वो पूरा सिलेक्शन का किताब आपके सामने आएगा, देखिएगा। और सरकार जिस किताब का मैं रेफरेंस दूंगा वो किसी निजी संस्था ने नहीं छापा है, भारत सरकार ने छापा है। मंत्री को इस पर शुभ संदेश है, वो भी स्क्रीन पे आपको दिखाऊंगा। तो इसलिए अगले एपिसोड का इंतजार कीजिए कि क्या-क्या कहा डॉक्टर अंबेडकर ने हिंदू धर्म को लेकर, और क्यों उन्होंने हिंदू धर्म छोड़ा। और उन्होंने कहा था कि मैं हिंदू पैदा जरूर हुआ हूं, लेकिन मैं हिंदू मरूंगा नहीं। शुक्रिया, देखते रहिए ambedkarnama, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए।